दोस्ते दोस्तों Welcome back to the channel, तो आज की वीडियो में आपको बताऊंगा आप अपने BMW पे इंडिवीज्वल प्रोफाइल कैसे सेट कर सकते हैं, तो चलो है बिनना टाइम वेस्ट करें वीडियो को शुरू करते हैं BMW के अंदर एक option होता है प्रोफाइल का, जिसके अंदर की आप तीन ईंडिवीज्वल प्रोफायर सेलेक्ट कर सकते हैं इसके अंदर तीन आदमी अपनी डीटेल सेट कर सकते हैं, जब वो गाड़ी चलाएं वो उस प्रोफाइल को सेलेक्ट कर सकते हैं क्या होगा जो उनकी seat memory है FM station है AC controls है steering है mirror controls है सब profile के according set होगा और कभी कोई driver या और कोई आदमी गाड़ी चला रहा है तो guest पर click करके अपनी settings को save कर सकता है तीन नाम इसके अंदर save कर सकते हो बट guest का profile rename नहीं होता अगर मैं दूसरी profile को select करूँगा तो जो जो setting उस profile में save होंगी उसके according के मेरी seat move होगी steering move होगा AC control उसी के according होगा जब मैं यहाँ पर okay करूँगा आई drive पर जो option का button होता है उसके ओपर click करकर आप यहाँ पर अपना एक shortcut button है तो अगर दूसरे profile पर click करता हूँ और दबा कर तो अब तीसरी profile पर जो जो setting सेव होंगी वो आ जाएंगी एसी controls आप देख सकते हो दूसरी profile change करते ही यहाँ पर वो भी change हो गई दूसरी profile पर जाने से पहले मैं यहाँ पर AC controls को change करूँगा staring की position को change करूँगा और side mirror की position को भी change करूँगा और उसके बाद जैसे ही मैं इस profile पर click करूँगा और यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर लिखा भी आएगा are you sure you wish to change the profile staring seat column में move तो इसके अंदर आपके even की radio controls भी change हो जाता जो आपने setting उस profile में सेव की हुई है वही आएगी okay का बटन दबाते ही staring अपनी original position पे आ जाएगा जो की इस profile में सेव है और side view mirror भी अपनी position पे चला जाएगा जो इस profile में अगर आप FM प्ले कर रहे थे एक profile में आउक्स प्ले कर रहे थे तो दूसरी profile चेंज करते ही आप आउक्स पर आ जाओगा तो यह बहुत ही कस्टमाइजड सेटिंग या profile होती है इच individual के लिए इस profile का एक shortcut भी होता है कि गाड़ी आप स्टार्ट करो और वहीं पर आपको profile दिख जाए हर बार नहीं तो आपको setting में जाकर नीचे profile में जाकर फिर यह अपनी individual profile सिलेक्ट करनी पड़ेगी आगी आप जब भी गाड़ी आउन करो आपको यह सारी profile दिखें उसके लिए आपको यहाँ पर profile के menu में जाकर यहां पर लिखाएगा show user list at start इसको आपको सिलेक्ट कर देना इसके बाद जब भी आप गाड़ी आउन करोगे तो सबसे पहले आपको यह profile सी दिखेंगी आई ड्राइव पर जैसे में गाड़ी आउन करूंगा पहली चीज जो यहां पर आई ड्राइव पर दिखेंगी वह आपकी profile से जो गाड़ी चला रहा होगा वह इंडिवीज्वाली इसको सिलेक्ट कर सकता है जैसे कि मैंने पहले बता है आप तीन profile को से सेट भी कर सकते हो उससे जो जो फैक्टरी सेटिंग होती है उस profile की वहां पर वो सेटिंग सेव हो जाएगी और जैसी गैस्ट की profile को मैं सिलेक्ट करूंगा सिलेक्ट करने के बाद आप रिनेम का option देख सकते हो वो आपको यहां नहीं दिखेगा आई नो काफी BMW ओनर्स को इ अगर वीडियो अच्छी लगी है नासी और वीडियो देखना चाहते हो तो चैनल को सब्सक्राइब करो यह आप लोग ध्यान रखो अपना और अपनी गाडियों का और मिलते है अगली वीडियो वीडियो ओनर को वा सुझा इसके का मिलते है प्यार आप लेखने में होंख जावने का ब huis तक बंब शिद्दाना कि ने सब्सक्राइब.